हेलो फ्रेंड्स, आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे Matching के बारे में कि कोई अगर हमें ग्राफ गिवन है तो उस ग्राफ का हम Matching Graph कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आइए सबसे पहले देख लेते हैं हम डेफिनेशन, फिर उसके बाद करेंगे example. तो डेफिनेशन क्या कहती है, a matching graph is a sub graph of graph G where there are no edge adjacent to each other. Means आपके पास जो एजेस होंगी, जो आपके पास Matching Graph में, उसमें कोई भी एजेस आपके पास एडजेसेंट नहीं होनी चाहिए। ये आपके पास मेन कंडीशन है। तो आपके पास स्टेप क्या रहेंगे किसी भी ग्राफ को आपके पास Matching Graph बनाने के लिए कि आप क्या कर लीजिए, सबसे पहले जितने आपके पास वर्टेक्स हैं सबके सब आप ड्रॉ कर लीजिए एक प्लेन में, और उसके बाद एक एक करके आप एजेस क्या करते रहिए, उसमें पेस्ट करते रहिए, ठीक है। बस जहाँ पे आपके पास जो एज आप लास्ट में पेस्ट करने वाले होंगे, जिससे आपके पास दो एज आपके पास क्या हो जाए, एडजेसेंट हो जाए, तो वो एज आप नॉर्मली आप उसमें इंक्लूड मत कीजिए। आपका ऐसा कोई भी वो कंडीशन नहीं है कि आपके पास सारी की सारी एजेस इंक्लूड करनी है या कुछ number, particular number of edges include करनी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। नॉर्मली आपको क्या करना है कि एजेस इंक्लूड करनी है, आप नहीं भी कर सकते हैं, लेकिन आपका एडजेसेंट एजेस नहीं होने चाहिए। तो इसका मीन्स आपके पास क्या है कि अगर आपके पास जो matching subgraph बनेगा, जो Matching Graph बनेगा, उसमें हर वर्टेक्स की डिग्री हमेशा क्या रहेगी, वन या वन से। इसका मीन्स क्या है कि डिग्री, जो डिग्री रहेगी आपके पास वर्टेक्स, ये वर्टेक्स कौन सा आपके पास Matching Graph का जो वर्टेक्स है उसकी जो डिग्री रहेगी हमेशा लेस देन और इक्वल टू वन, ठीक है। मैक्सिमम उसकी डिग्री वन हो सकती है और मिनिमम उसकी जीरो, माने वन से कम क्या होगा आपके पास, जीरो हो सकती है, ठीक है। तो देखते हैं आपके पास जैसे ये हमारे पास ग्राफ है, तो इस ग्राफ का हम Matching Graph कैसे बना सकते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, सबसे पहले क्या कर लीजिए, आपके पास नॉर्मली वर्टेक्स डिनोट कर लीजिए, A B C and D, ठीक है। अब ये matching subgraph को हम नॉर्मली कैसे डिनोट करते हैं, एम से। कैसे डिनोट करते हैं हम, एम से, ठीक है। तो ये मेरे आपके पास matching subgraph है एम वन, लेट सपोज मैंने बोल दिया। अब क्या करना है इसमें एजेस, लेट सपोज मैंने ये एज किया, ठीक है, ई वन, एक एज कर दिया मैंने आपके पास, आपके पास ई फोर, ठीक है। तो ये दोनों आपके पास एजेस क्या होंगे, हमेशा आपके पास एडजेसेंट नहीं होंगे। तो ये जो आपके पास ग्राफ बना, ये क्या बना आपके पास, Matching Graph, ठीक है। और देख लीजिए हर वर्टेक्स की डिग्री क्या आपके पास वन। ऐसा मैं एक और बना सकता हूँ, उसके लिए आपके पास ए बी डी सी, मैंने ये कर दिया आपके पास, ठीक है। तो ये भी क्या है, मेरे आपके पास Matching है। ये मैंने अब लेट सपोज आपका एम टू कर दिया, ये भी क्या आपके पास Matching है, ठीक है। लेट सपोज मैंने आपके पास तीसरा कर दिया ए बी सी डी, ये लेट सपोज मैंने एम थ्री, ठीक है। इसमें लेट सपोज मैंने एज आपके पास ये कर दिया, कौन सा, ई थ्री, इसमें इंक्लूड क्या था, ई टू और ई फाइव, तो ये भी क्या आपके पास एक Matching है। तो देख लीजिए इसमें आपके पास बी और डी में की जो डिग्री है वन है और ए और सी की डिग्री ज़ीरो। मैंने वही बोला था डिग्री हमेशा less than equal to one, maximum one हो सकती है किसी भी वर्टेक्स की डिग्री, लेकिन उससे कम भी हो सकती है। तो ये भी क्या आपके पास Matching है। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि मैं कोई आपके पास एज ही यूज़ ना करूँ, ये भी तो हो सकता है आपके पास मैंने ए B C D, ये एम फोर ले लिया। तो क्या मैंने इसमें कोई एज इंक्लूड की है? नहीं, मैंने कोई एज ही इंक्लूड नहीं की। और सबके जो आपके पास एजेस की एजेस क्या है, एडजेसेंट, कोई एज नहीं है, तो हम पता कैसे कर, कर सकते हैं कि कौन एज किसका आपके पास एडजेसेंट है। तो कोई एज मैंने इंक्लूड किया ही नहीं। और हर वर्टेक्स की डिग्री आपके पास वन से कम है, that is her vertex की डिग्री क्या है आपके पास जीरो। तो ये भी क्या है आपके पास matching subgraph ही है। क्या है आपके पास matching subgraph ही है। अगर मैं बोलूँगा कि ये आपके पास है A B C and D, ठीक है, अब मैं बोलता हूँ ये आपके पास ई वन और ई थ्री, ठीक है, क्या ये आपके पास एम फाइव matching subgraph है? नहीं, क्योंकि आपके पास देखिए ये दोनों एज क्या हो गए आपके पास एडजेसेंट हो गए और वर्टेक्स बी की डिग्री क्या हो गई टू, तो ये आपके पास matching subgraph नहीं होगा। ठीक है, तो ये तो था आपके पास कोई भी ग्राफ है, कोई भी ग्राफ का हम matching subgraph कैसे बना सकते हैं। अब आपके पास Matching के अंदर आपके पास दो तीन टॉपिक्स और आ जाते हैं। जैसे आपके पास पहला है maximal matching क्या होता है, मीन्स maximal matching, दूसरा आपके पास Maximum Matching और तीसरा आपके पास Perfect Matching, तीसरा आपके पास Perfect Matching. ठीक है, तो नॉर्मली आपके पास Matching क्या हुआ, आपके पास Matching तो हमारे पास इतने हो गए, हम इतने तरीके से आपके पास Matching कर सकते हैं। अब आपके पास मैक्सिमम सॉरी मैक्सिमल, पहले आता है आपके पास maximal matching. तो maximal matching में क्या हुआ, आपके पास जो भी आपके पास ग्राफ बने हुए हैं, जो भी ग्राफ है M one M two M three M four, तो उसमें आप कोई भी एक्स्ट्रा एज इंक्लूड नहीं कर सकते। अगर आपने एक्स्ट्रा एज इंक्लूड कर दिया तो आपके पास वो कंडीशन फेल हो जाएगी, जो कंडीशन की आपके पास एडजेसेंट वाली, क्या कंडीशन है, एडजेसेंट वाली। ठीक है, तो अगर किसी ग्राफ में अगर आपने एक्स्ट्रा एज इंक्लूड कर दिया और कंडीशन फेल नहीं हो रही तो वो आपके पास maximal matching नहीं है। अब इसको example से ध्यान से समझते हैं। अब देखिए मेरे पास ये था ई वन ई फोर, अब मैं इसमें लेट सपोज एक्स्ट्रा एज इसमें इंक्लूड करने जा रहा हूँ, मैं लेट सपोज कुछ भी कर दूँ, लेट सपोज मैंने ई टू कर दिया, ई टू, तो क्या ये अभी मेरी Matching है? नहीं, क्योंकि यहाँ आपको ये दोनों आपके पास क्या हो गए एडजेसेंट, ये एडजेसेंट हो गए, ए और डी की आपके पास डिग्री क्या हो गई टू टू हो गई, तो इसमें मैं ये एज इंक्लूड नहीं कर सकता, ई टू भी नहीं कर सकता, ई थ्री भी नहीं कर सकता, ई फाइव भी नहीं कर सकता, इसमें मैं कोई भी एज इसमें एक्स्ट्रा ऐड नहीं कर सकता। तो आपके पास जो एम वन है, ठीक है, मैं यहाँ डिनोट कर रहा हूँ आपके पास जो आपके पास जो एम वन है, एम वन क्या है मेरा आपके पास maximal matching, क्या है आपके पास maximal matching एम वन। अब मैं बात करता हूँ आपके पास एम टू, ठीक है, एम टू में भी देखिए अगर मैं यहाँ एज इंक्लूड करूँगा तो भी आपके एडजेसेंट हो जाएंगे, यहाँ करूँगा तो भी एज एडजेसेंट हो जाएंगे, यहाँ करूँगा तो भी एज एडजेसेंट हो जाएंगे। तो मीन्स एम टू में भी मैं कोई भी एज इंक्लूड नहीं कर सकता। तो इस टाइम पे एम टू क्या कहलाएगा मेरा आपके पास maximal matching, क्या कहलाएगा आपके पास maximal matching. अब आते हैं आपके पास एम थ्री पे, एम थ्री पे क्या है आपके पास, देखिए यहाँ अब कौन कौन से एजेस हैं आपके पास, E one, E two, E four, E five. E one करूँगा तो भी आपके पास यहाँ पे आपके पास ये एडजेसेंट हो जाएंगे, ई टू करूँगा तो भी यहाँ पे आपके पास एडजेसेंट हो जाएगा, ई फाइव करूँगा तो भी एडजेसेंट हो जाएगा, और ई फोर करूँगा तो भी एडजेसेंट हो जाएगा। मीन्स ये वाले ग्राफ में आप कोई भी एज इंक्लूड नहीं कर सकते। तो ये भी क्या बना आपके पास, Maximal Matching. अब एम फोर की बात करते हैं, तो एम फोर क्या आपके पास Matching तो है, क्या मैं इसमें एज इंक्लूड कर सकता हूँ? हाँ, मैंने आपका लेट सपोज ये एज इंक्लूड कर दिया, क्या कर दिया मैंने, ये वाला एज इंक्लूड कर दिया, ठीक है। तो ये क्या बना आपके पास, Matching है कि नहीं है? हाँ, अभी भी Matching है ये आपके पास। क्यों? क्योंकि देखिए अभी Matching की कंडीशन होल्ड हो रहा है कि नहीं है, क्योंकि एक ही आपके पास एज है और कोई आपके पास एज है नहीं तो एडजेसेंट हो नहीं सकता। हर वर्टेक्स की डिग्री या तो वन है या तो जीरो है, तो अभी भी क्या है आपके पास Matching है। लेकिन मैंने एम फोर में क्या किया, मैंने एज इंक्लूड किया, प्लस वन किया, एज इसमें इंक्लूड किया, तो ये आपके पास फिर भी Matching ही रहा। क्या रहा? फिर भी Matching ही रहा। तो इस टाइम पे एम फोर मेरा Maximal Matching नहीं हुआ, एम फोर मेरा Matching है। Maximal Matching इसलिए नहीं है क्योंकि इसके अंदर मैं एज कोई इंक्लूड कर सकता हूँ अभी भी, ठीक है। इसके अंदर मैं अगर एज इंक्लूड करूँ तो भी मेरा अभी क्या बोलता है, ये Matching की कंडीशन को होल्ड करेगा। तो इस टाइम पे ये Maximal Matching नहीं है, ठीक है। अगर मेरा कोई ग्राफ लेट सपोज ये होता पहले से, तो ये मेरा अभी Matching था। अब ये ग्राफ मेरा Maximal Matching होता या नहीं होता, ठीक है। तो मैं क्या कर सकता था, यहाँ पर कोई एक एज और भी तो इंक्लूड कर सकता था, तो भी कंडीशन फुलफिल रहती। तो इस टाइम पे भी जो ये वाला जो मेरा ग्राफ था ये भी मेरा Maximal Matching नहीं कहलाता, ठीक है। ऐसा समझ में? तो नॉर्मल आपके पास वो है कि एक ऐसा आपके पास Matching का ग्राफ जिसमें आप फर्दर कोई एज इंक्लूड ना कर पाएँ। अगर आपने उसमें फर्दर कोई एज इंक्लूड कर दिया तो मीन्स वो Maximal Matching नहीं होगा, ठीक है। अब दूसरी बात आती है आपके पास Maximum Matching क्या होती है। तो Maximum Matching आपके पास निकलती है Maximal Matching में से ही। क्या निकलती है? Maximal matching. तो लेट सपोज ये है आपके पास तीन, ये तीनों क्या थे आपके पास, एम वन, एम टू और एम थ्री क्या थे आपके पास, Maximal Matching. मैं इसको एम फोर को हटा देता हूँ आपके पास। ये तीनों क्या थे आपके पास, Maximal Matching. तो मैक्सिमम का मीन्स वो वाले आपके पास ग्राफ जिसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ एजेस होंगे। क्या होंगे? जिसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ एजेस होंगे। अब मैंने देखा आपके पास एम वन में आपके पास दो एज है, एम टू में आपके पास दो एज हैं और एम थ्री में आपके पास एक ही एज है। तो जो M one and M two होगा ये दोनों क्या हो जाएंगे आपके पास, मैक्सिमम, Maximum Matching.
ठीक है, M1 और M2 क्या कहलाएंगे आपका Maximum Matching, इसलिए कहलाएंगे कि M1 और M2 में आपके पास मैक्सिमम नंबर ऑफ एजेस हैं। क्या है आपके पास मैक्सिमम नंबर ऑफ एजेस है। ठीक है, अब आता है आपके पास Perfect Matching क्या होती है। एक और चीज़ आपके पास आती है आपके पास Perfect Matching. Perfect Matching की एक ये कंडीशन है कि जिसमें हर एक वर्टेक्स, हर एक वर्टेक्स की जो आपके पास डिग्री होगी वो क्या होगी, एग्जैक्टली वन। क्या होगी, एग्जैक्टली वन। अगर कोई ग्राफ ऐसा है, आप, आपने कोई जो भी आपने Matching बनाई है तो आपके पास कोई भी Matching Graph ऐसा है जिसमें हर वर्टेक्स की डिग्री एग्जैक्टली वन है, तो इसका मीन्स वो वाला Matching आपके पास क्या कहलाएगा, Perfect Matching. ठीक है, अब जितने भी मैंने ग्राफ बनाया आपके पास, ये था या एम फोर था, एम फोर में तो सबकी डिग्री आपके पास ज़ीरो थी। अब एम वन में देखिए वो ए की डिग्री वन, बी की डिग्री वन, सी और डी सबकी डिग्री वन, यहाँ भी वन, इसकी भी डिग्री वन, बी की भी डिग्री वन, सी की भी डिग्री वन। इसमें क्या है, ए की डिग्री क्या है आपके पास ज़ीरो, बी की डिग्री वन, सी की डिग्री ज़ीरो और डी की डिग्री वन। ठीक है, तो यहाँ आपके एम थ्री में आपके पास दो ऐसे वर्टेक्स आ गए जिसकी डिग्री क्या हो गई ज़ीरो। लेकिन Perfect Matching की कंडीशन ये है कि हर वर्टेक्स की डिग्री एग्जैक्टली वन होना चाहिए। तो अगर मैं बात करूँ कि Perfect Matching क्या है, तो आपके पास M one and M two क्या है आपके पास Perfect Matching. क्या है, एम वन और एम टू, ये दोनों के दोनों क्या है मेरे आपके पास Perfect Matching. ठीक है, तो इसका मीन्स क्या हुआ कि नॉर्मल क्या होता है, देखिए हर आपके पास Perfect Matching क्या होगा, Maximum Matching. जितने भी आपके पास Perfect Matching हो गए सबके सब क्या होंगे आपके पास Maximum Matching. तो सिंपल सा आपके पास Matching क्या हुई कि नॉर्मल आपके पास ग्राफ है, ग्राफ में से आपके पास सब ग्राफ बनाने हैं और वो सब ग्राफ इस तरह बनाने हैं कि जिसमें आपके पास कोई भी एज एडजेसेंट ना हो। अगर ऐसा हो गया तो वो क्या कहलाता है उस ग्राफ का Matching Graph. ठीक है, उसके बाद आपके पास maximal, maximal matching मीन्स आपके पास ऐसा Matching वाला ग्राफ जिसमें फर्दर कोई आप एज इंक्लूड ना कर पाए। ठीक है, और फिर उसके, उसके बाद आया आपके पास मैक्सिमम। तो जो भी आपके पास Maximal Matching था, तो Maximal Matching में हम ये देखेंगे कि किस कौन से ग्राफ में कितने एजेस इंक्लूड हैं। जिस ग्राफ में सबसे ज़्यादा एज इंक्लूड हुआ होगा, सबसे ज़्यादा एज होंगे, तो वो क्या कहलाएगा आपके पास Maximum Matching. उसके बाद है आपके पास perfect matching. Perfect matching means आपके पास जो भी ग्राफ होगा, जो भी आपके Matching Graph होगा, तो उसमें कोई भी कोई ऐसा ग्राफ जिसमें हर वर्टेक्स की डिग्री क्या होनी चाहिए एग्जैक्टली वन, हर वर्टेक्स की डिग्री क्या होनी चाहिए एग्जैक्टली वन। अगर कोई Matching Graph ऐसा है जिसके हर वर्टेक्स की डिग्री एग्जैक्टली वन है, तो इसका मीन्स वो वाला जो आपके पास Matching Graph है वो क्या है आपके पास Perfect Matching है। क्या है आपके पास Perfect Matching है। तो ये तो था आपके पास Matching और उसके कुछ टाइप्स।